प्यारे बच्चों, नमस्ते। कैसे हो आप सभी? आशा करती हूँ आप सभी ठीक होंगे। बच्चों, आपने बहुत सारे पेड़ पौधे देखे हैं। क्या आपने कभी उनके पत्तों को ध्यान से देखा है? क्या सभी पेड़ों के पत्ते एक जैसे होते हैं? तो बच्चों, आज हम पत्तों से अलग-अलग खेल खेलते हुए पत्तों के बारे में बहुत सारी जानकारी प्राप्त करेंगे। क्या आपने कभी पत्ते से पटाखा फोड़ा है? चलो आज हम पत्ते से पटाखा बनाते हैं। आप अपने बाएं हाथ की मुट्ठी बनाकर इस मुट्ठी को थोड़ा खुला रखेंगे और इसके ऊपर एक पत्ता रखेंगे। दूसरे हाथ की हथेली को कसकर पत्ते पर मारेंगे। क्या पटाखे जैसी आवाज़ सुनी? मज़ा आया? एक बार फिर से करो। आप हाथ की मुट्ठी बनाकर थोड़ी सी खुली रखकर इस पर एक पत्ता रखेंगे और दूसरे हाथ की हथेली को कसकर पत्ते पर मारेंगे। तो आई पटाखे की आवाज़। आप इसी तरह से पत्ते से पटाखा बनाकर फोड़ना। तो बच्चों, आज हम रिमझिम भाग एक पाठ चार पत्ते ही पत्ते के माध्यम से रंग बिरंगे प्यारे प्यारे पत्तों के बारे में बहुत सारी जानकारी प्राप्त करेंगे। यह पाठ एक छोटी लड़की और उसके साथियों के अनुभव से जुड़ा है। तो आइए शुरू करें। दीदी बोली, मैं पाँच तक गिनूँगी। गिनती शुरू करने से पहले तुम लोग गोला बनाकर बैठ जाओ। एक, दो, तीन, चार, पाँच बोलने से पहले ही मैं दौड़ी और धड़ाम से बैठ गई। उधर दीदी ने गिनती पूरी की और इधर हम सब गोला बनाकर बैठ गए। आज दीदी पत्ते लेकर आई थी। कितने सारे पत्ते तरह तरह के पत्ते। हमने पत्तों को अच्छे से देखा। कुछ पत्ते लंबे थे तो कुछ गोल थे, एकदम गोल। कुछ छोटे, कुछ बड़े। एक था लाल, एक पत्ता पीला और कत्थई रंग का था। एक पत्ते पर नसें दिख रही थी। एक पत्ता कतरीला था। एक पत्ते का डंठल एकदम सीधा था। एक पत्ता झालर वाला था। हमने पत्तों को छूकर देखा। कोई पत्ता एक तरफ़ से मुलायम था तो दूसरी तरफ़ से खुरदरा। तो कुछ पत्ते बंधनवार जैसे लग रहे थे। बच्चों, आओ अब हम मिलकर इस पाठ को पढ़ें। मेरे साथ साथ आप भी पढ़ेंगे। दीदी बोली, मैं पाँच तक गिनूँगी। गिनती शुरू करने से पहले तुम लोग गोला बनाकर बैठ जाओ। एक, दो, तीन, चार। पाँच बोलने से पहले ही मैं दौड़ी और धड़ाम से बैठ गई। उधर दीदी ने गिनती पूरी की और इधर हम सब गोला बनाकर बैठ गए। चित्र में देखो आपकी पुस्तक में बच्चे गोला बनाकर बैठे हैं और ये ऊपर जो ये लड़की बनी है, ये बताओ इसके हाव भाव कैसे हैं? क्या कर रही है ये?
टीचर टीचर, ये धड़ाम से बैठ गई। बहुत अच्छे, ये धड़ाम से बैठ गई। आज दीदी पत्ते लेकर आई थी। कितने सारे पत्ते, तरह तरह के पत्ते। आपकी पुस्तक के पेज नंबर सताइस पर बहुत तरह के पत्ते बने हुए हैं। हमने पत्तों को अच्छे से देखा। कुछ पत्ते लंबे थे तो कुछ गोल थे, एकदम गोल। कुछ छोटे, कुछ बड़े। एक था लाल, एक पत्ता पीला और कत्थई रंग का था। देख रहे हो ना बच्चों, एक पत्ता लाल बना हुआ है और एक कत्थई रंग का। एक पत्ते पर नसें दिख रही थी। एक पत्ता कतरीला था। साथ साथ आप चित्र देखते रहें। एक पत्ते का डंठल एकदम सीधा था। एक पत्ता झालर वाला था। हमने पत्तों को छूकर देखा। कोई पत्ता एक तरफ़ से मुलायम था तो दूसरी तरफ़ से खुरदरा। तो कुछ पत्ते बंधनवार जैसे लग रहे थे। तो प्यारे बच्चों, अब आप जान ही गए हो कि पत्ते अलग-अलग रंगों के होते हैं। तो आपने किस-किस रंग के पत्ते देखे? शाबाश! लाल, हरे, पीले और कत्थई रंग के। और आपने ये भी देखा कि पत्ते अलग-अलग आकार के होते हैं। तो बताओ, ये पत्ता कैसा है? इस पत्ते को देखो और इसका आकार बताओ। शाबाश, ये गोल है। और ये पत्ता कैसा है? बहुत अच्छे, ये पत्ता नुकीला और लंबा है। नुकीला, कौन सा पत्ता नुकीला होता है? जिसकी आगे से नोक निकली हुई है। ये पत्ता कैसा है? ध्यान से देखो और बताओ।
बहुत अच्छे। ये कतरीला पत्ता है। ऐसा पत्ता जो चारों तरफ़ से कटा हुआ होता है, उसे कतरीला पत्ता कहते हैं। आपको इन पत्तों में क्या दिखाई दे रहा है?
टीचर टीचर, इसमें नसें हैं। अरे लकड़ी।
बहुत अच्छे। इस पत्ते को देखो। पत्ते में छोटी छोटी रेखाओं को नसें कहा जाता है। पत्ते के बीच में सीधी छोटी सी लकड़ी को डंठल कहा जाता है। तो बच्चों, हमने इस पाठ के माध्यम से रंग बिरंगे अलग अलग आकार के प्यारे प्यारे पत्तों के बारे में बहुत सारी जानकारी प्राप्त की। अब आप अपने आसपास से या किसी बगीचे से पेड़ पौधों से गिरे हुए अलग अलग पत्ते इकट्ठे करो और अपनी कॉपी पर चिपकाओ। आप इन पत्तों को ध्यान से देखो और पता लगाओ कौन से पत्ते नुकीले हैं, कौन से पत्ते गोल हैं, कौन से पत्ते लंबे हैं और कौन से पत्ते कतरीले हैं। आप इन पत्तों को छूकर पता लगाओ कि इनमें से कौन से पत्ते मुलायम हैं और कौन से खुरदरे हैं। बच्चों, चलिए अब समय है चित्र बनाने का और रंग भरने का। तो आओ एक पेड़ का चित्र बनाएँ और उसमें रंग भरें।
बच्चों, आप सभी एक गतिविधि और करें। आप अपने आसपास से अलग-अलग तरह के पत्ते इकट्ठे करो। अपनी कॉपी पर अलग-अलग पत्तों के चित्र बनाओ। आप एक पत्ता लो, उसे अपनी कॉपी पर रखो और उसके चारों तरफ़ पेंसिल चलाओ। अब पत्ता उठाकर पेंसिल से बनी पत्ते की आकृति में पत्ते को देखकर नसें व डंठल बनाओ और रंग भरो। इस तरह आप अलग-अलग पत्तों के चित्र बनाओ। आओ बच्चों, एक खेल और खेलें। आपके सामने अलग-अलग तरह के पत्ते हैं और आपके सामने तीन गोले हैं। पहला गोला जिसका रंग नीला है, दूसरा गोला लाल रंग का है और तीसरा गोला काले रंग का है। अब आप आकार के अनुसार पत्ते चुनकर सही गोले में डालें। नीले गोले में नुकीले पत्तों को, लाल गोले में बंधनवार जैसे पत्तों को और काले गोले में कतरीले पत्तों को डालें। बच्चों, अब एक खेल और खेलें जिसका नाम है कितने पत्ते। आपके सामने कुछ पत्ते हैं और उन पत्तों के सामने कुछ संख्याएँ लिखी हैं। इन पत्तों को गिनो और सही संख्या चुनकर उस पर गोला लगाओ। तो गिनिए, एक, दो। तो कितने पत्ते हैं? दो। तो सही संख्या चुनकर उस पर गोला लगाओ। शाबाश। अब इन पत्तों को गिनो। हम्म, बहुत अच्छे। तो सही संख्या पर गोला लगाओ। कितने पत्ते? तीन। अरे वाह। तो चलिए अब इन पत्तों को गिनिए। हम्म, एक, दो, तीन, चार। तो चार को चुनो और उस पर गोला लगाओ। शाबाश। अब बताओ कितने पत्ते? बहुत अच्छे, एक। अब बताओ कितने पत्ते? बहुत बढ़िया, पाँच। तो सही संख्या पर गोला लगाओ। शाबाश। अब हम जो खेल खेलने वाले हैं उसका नाम है ध्वनि का खेल। ध्वनि समझते हो ना? आवाज। अरे चित्र देखकर बताओ ये क्या है?
पत्ता।
फिर से बोलो।
पत्ता।
क्या तुम जानते हो पत्ते में कितनी आवाजें हैं? बताओ पत्ते में कितनी ध्वनियां हैं? शाबाश, आपने बताया दो ध्वनियां। तो क्यों ना हम इन दो ध्वनियों को दो तालियों से बांट दें। तो करें खेल शुरू। प ता प ता। तो कितनी ध्वनियों से बना है? दो। और इसकी पहली ध्वनि क्या है?
अ।
प से शुरू होने वाले और शब्द बताओ। बताओ शाबाश। अरे आपको ढेरों शब्द आते हैं।
पापा, पानी, पपीता,
शाबाश। आप भी बताओ।
पेड़, पतंग,
शाबाश। और बताओ।
पलंग।
बहुत अच्छे। तो ये आपके बताए हुए शब्द मैंने लिख दिए। अब आप प ध्वनि वाले अक्षर पर गोला लगाएं। अब हम पापा में देखें कितनी ध्वनियां हैं। खेलें ध्वनि का खेल। तो पापा की ध्वनियों को ताली बजाकर अलग-अलग करो। पा पा। कितनी ध्वनियां?
दो।
आपने अगला शब्द बताया पपीता। पपीता में आने वाली ध्वनियों को अलग-अलग करो।
प ता।
शाबाश! तो कितनी ध्वनियाँ हैं?
तीन।
बहुत अच्छे। ऐसे ही आप और ध्वनियों के खेल खेलो। बच्चों, आओ सीखें प कैसे लिखते हैं। जैसे संख्या चार होती है, उसी तरह से प बनता है। इसके ऊपर लाइन लगाना ना भूलें। ये चित्र देखो और बताओ ये क्या है?
तरबूज।
हम्म शाबाश। तो आओ तरबूज में देखें कितनी ध्वनियाँ हैं, इन्हें तोड़ें।
ता र बू ज।
फिर से करो।
ता र बू ज।
कितनी ध्वनियाँ हैं?
चार।
बहुत अच्छे। पहली ध्वनि क्या है?
त।
त से बनने वाले और शब्द बताओ।
ताला।
शाबाश। और बताओ।
तेल।
और बताओ।
तीन। तीर।
बहुत अच्छे। और
ताली।
शाबाश। तो बच्चों, आपने बताया ताला, इसकी ध्वनियों को अलग करें तो बताओ कितनी ध्वनियाँ? ता ला। कितनी ध्वनियाँ? दो। बहुत अच्छे। बच्चों, जो शब्द आपने बताए वो आपके सामने लिखे हैं। अब आप त पर गोला लगाओ। शाबाश। अब आओ त लिखें। हम्म पहले लगाएँगे खड़ी सीधी रेखा, फिर इसको थोड़ा सा बाएँ मोड़ेंगे, फिर नीचे मोड़ेंगे और फिर इसके ऊपर एक रेखा लगा देंगे। क्या बना? त। अब आप भी त और प का अभ्यास करें। इस चित्र को देखो, ये क्या है?
दीदी दीदी ये तो मेरे दादाजी लगाते हैं।
अरे वाह, सही कहा। क्या है ये?
चश्मा।
बिल्कुल सही। चश्मे को ऐनक भी कहते हैं। ऐनक की पहली ध्वनि क्या है?
ए।
बहुत अच्छे। तो बच्चों, आज आपने खेला ध्वनियों का खेल। अब आपके सामने कुछ वस्तुओं के चित्र हैं। आप इन चित्रों को पहचान कर पहला वर्ण लिखिए। यह चित्र किसका है?
तरबूज।
बिल्कुल ठीक। अब आप बताइए, तरबूज की पहली ध्वनि क्या है?
त।
तो लिखो इसके सामने त। इस चित्र को देखो और बताओ ये क्या है?
पतंग।
शाबाश। पतंग की पहली ध्वनि क्या है?
प।
शाबाश। तो पतंग के सामने लिखो प। अगला चित्र देखो और बताओ ये क्या है?
ऐनक।
शाबाश। ऐनक की पहली ध्वनि क्या है?
ए।
तो लिखो ए। अगला चित्र देखो और बताओ ये क्या है?
ताला।
ताला की पहली ध्वनि क्या है?
ता।
तो बच्चों, इसके सामने लिखो ता। आपके सामने दो अलग-अलग खाने बने हैं। एक खाने में चित्र बने हैं और दूसरे खाने में वर्ण लिखे हुए हैं। चित्र देखकर सही वर्ण से मिलान करो। जैसे तरबूज का चित्र है तो मिलान करो त से। इसी तरह से अगले चित्रों का उनके सही वर्णों से मिलान करो। तो बच्चों, आशा करती हूँ आपको इस पाठ के जरिए बहुत सी नई-नई जानकारी मिली होगी। तो बच्चों, आओ अंत में सुने ये कविता जो हमें पत्तों के बारे में बहुत कुछ बता रही है।
प्यारे प्यारे पत्ते, ये न्यारे न्यारे पत्ते, कुछ हरे, कुछ लाल, कुछ पीले पत्ते, कुछ पत्ते खुरदरे, कुछ हैं मुलायम, कुछ पत्तों की हैं नसें, कुछ पत्तों के हैं डंठल, कुछ पत्ते लंबे तो कुछ पत्ते गोल हैं, कुछ हैं नुकीले तो कुछ हैं कतरीले। प्यारे प्यारे पत्ते, ये न्यारे न्यारे पत्ते। तो बच्चों, मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक आप पत्तों की दुनिया में अलग-अलग तरह के पत्तों को छूकर जानो उनके बारे में। तब तक के लिए अलविदा।